मौसम से जुड़ी इस वक्त की एक नई अपडेट जारी की गई है, जिसमें हम आपको बता दें कि छत्तीसगढ़ में आज कई जगहों पर गरज के साथ बारिश होगी, तो वहीं बिजली चमकेंगे। इनके अलावा वज्रपात होने की भी संभावना है। तो आखिर किन जगहों पर बारिश होगी और कहां-कहां होगा वज्रपात, आइए जानते हैं। तो भारत मौसम विज्ञान विभाग I am D के मौसम केंद्र रायपुर ने यह जानकारी दी है कि मौसम केंद्र ने कहा कि दक्षिण पूर्व में जो चक्रवात है वह अब पूर्वी उत्तर प्रदेश और उससे सटे बिहार तक पहुंच गया है, जो कि एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन तेलंगाना और उससे सटे इलाकों में भी है, जिसे एक दिन पहले एक ट्रफ दक्षिणी छत्तीसगढ़ से दक्षिणी कोंकण की ओर बढ़ रहा था, जो अब पूर्वी विदर्भ और दक्षिणी कोंकण की ओर बढ़ रहा है। मौसम केंद्र के मुताबिक छत्तीसगढ़ और उससे सटे इलाकों में जो साइक्लोन सर्कुलेशन था, जो अब कमजोर पड़ चुका है। मौसम विभाग ने बताया है कि आज सत्ताईस सितंबर बुधवार को छत्तीसगढ़ में एक दो जगहों पर गरज चमक के साथ वज्रपात होने की संभावना है। तो वहीं मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटे के लिए जो पूर्वानुमान जारी किया है, उसमें कहा गया कि इस दौरान आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे, तो वहीं शाम या रात में एक दो जगहों पर गरज चमक के साथ बारिश होने की संभावना भी है। और इस दौरान अधिकतम तापमान में बत्तीस डिग्री और न्यूनतम तापमान में पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड रहने का अनुमान है। और इसी बीच अगर बात करें छत्तीसगढ़ में अगले अड़तालीस घंटों के मौसम की बात की, तो आसमान में बादल छाए रहेंगे। शाम के वक्त या रात में एक दो बार गरज चमक के साथ छींटे पड़ने की संभावना है। और इस दौरान अधिकतम तापमान तैंतीस डिग्री और न्यूनतम तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। अगर बात करें अगले बहत्तर घंटों के मौसम की, तो मौसम साफ रहेगा। हालांकि शाम या रात के समय आंशिक बादल छाए रहेंगे और इस दौरान उच्चतम तापमान चौंतीस डिग्री सेंटीग्रेड और न्यूनतम तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस रहने की उम्मीद है। वैसे जानकारी यह भी सामने आई है कि मौसम विभाग के मुताबिक सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस सितंबर को कई जगहों पर बारिश होने की संभावना है, जहां तीस सितंबर, एक अक्टूबर और दो अक्टूबर को छत्तीसगढ़ में अधिकांश जगहों पर वर्षा होने की संभावना है। इस दौरान अधिकांश जगहों पर बादल गरजेंगे। मौसम केंद्र रायपुर ने यह भी कहा कि आने वाले तीन दिनों में अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ सकता है और इसके बाद अधिकतम तापमान में किसी बड़े बदलाव की संभावना नहीं है। तो ये रही दोस्तों मौसम की एक नई जानकारी जो कि हमने आपको बता दी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए और हाँ, चैनल पर नए हो तो फ़ौरन C G छत्तीस न्यूज़ को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन जरूर कीजिएगा ताकि इस टाइप की नई नई जानकारियाँ सबसे पहले आप तक पहुँचे। ओके, मिलते हैं नई जानकारियों के साथ नेक्स्ट वीडियो में।